Hello everyone, welcome back. So आज हम एक थ्रिलर एंड काफ़ी सस्पेंसिंग drama एक्सप्लेन करने वाले हैं। दरअसल ये drama काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। So let's begin the explanation. दरअसल स्टोरी सबसे पहले हमारी फीमेल लीड ये जिन से स्टार्ट होती है और वो यहाँ पर बैठकर कुछ अपने कंप्यूटर में काम कर रही होती, तभी उसकी गेट पर उसकी मॉम दस्तक देती हैं। दरअसल उसकी मॉम उसे डिनर के लिए इनवाइट कर रही थी, तभी वो भाग कर जाती है अपनी मॉम को धक्का देकर गेट बंद कर देती है और उसके बाद वो फिर से अपनी एडिटिंग स्टार्ट करती है। इसके बाद काफ़ी लंबी चौड़ी एडिटिंग के बाद एक बहुत ही, ही सुंदर लड़की में वो एडिटिंग कर ही देती है। इसके बाद वो अपनी कामयाबी पे काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। इन सभी का जो खुलासा है वो भी बाद में होगा। इसके बाद जब ये जिन school में जाती है हमें पता चलता है कि ये जिन इतनी ज़्यादा सुंदर नहीं है, इसकी वजह से उसकी क्लास की जो बाकी लड़कियां हैं उसे बहुत ही ज़्यादा परेशान करती हैं। इंस्टीड उसे काफ़ी ज़्यादा बुली करती हैं। इसमें सबसे ज़्यादा उसे बुली करने वाली लड़की का नाम है हानियोल। दरअसल वो उसे इतना ज़्यादा बुली करती है कि उसकी तो कोई सीमा ही नहीं है। इसके बाद हम येजिन को देखें तो उसे अब इन सब चीज़ों की आदत पड़ गई है। इसके बाद जब वो येजिन से पूछती है कि यहाँ पर सबसे सुंदर कौन है, इसके बाद येजिन किसी और का नाम लेती है। इसके बाद वो येजिन का मुंह पकड़ कर कहती है कि सुंदर कोई भी हो लेकिन यहाँ पर सबसे अगली तुम ही हो, क्योंकि तुम्हारी शक्ल एकदम पिग की तरह है। टीचर के आने पर वो लड़कियाँ येजिन को छोड़कर वहीं से चली जाती हैं। तभी येजिन हमें बताती है कि वो school में जैसी भी हो बट घर पर जाते ही उसकी लाइफ चेंज हो जाती है। दरअसल अभी तो वो एक नॉर्मल लड़की है कि बुली होती रहती है, बट उसके घर पर वो जिनी है जिसके इंस्टाग्राम पे सात लाख से भी ज़्यादा फॉलोअर्स हैं और उसकी एक एक फ़ोटो के लिए लोग मरे जाते हैं। उसे लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं सिर्फ उसकी गुड लुकिंग की वजह से। दरअसल जिनी बहुत सारा मेकअप कर कर एंड काफ़ी घंटों की एडिटिंग के बाद ही अपनी फ़ोटो पोस्ट करती है ताकि वो सुंदर दिखे। अगर वो ऐसे ही अपनी फ़ोटो पोस्ट करेगी तो शायद ही कोई उसे पसंद करे, इसीलिए वो काफ़ी भारी भरकम एडिटिंग के बाद ही पोस्टिंग करती है। उसके पोस्ट डालते ही उसके ऊपर लाइक्स एंड अच्छे अच्छे कमेंट्स आना स्टार्ट हो जाते हैं। ये चीज़ें ये जिन के लिए काफ़ी थी क्योंकि जिनी बनकर वो अपनी लाइफ काफ़ी अच्छी तरीके से जी रही थी। कमेंट्स को पढ़ के इतना ज़्यादा खुश होती है जितनी की खुशी उसे कभी भी नहीं मिली। एंड उसके पास कई सारे प्रोडक्ट प्रमोट करने के लिए भी आते हैं। इसके बाद उसकी मॉम उससे कई बार पूछती भी हैं कि इतने सारे बॉक्सेस हमारे घर पर क्यों आते हैं, लेकिन ये जिन अपनी मॉम को कुछ भी नहीं बताती कि आखिर वो क्या करती है। ये जिन school में बैठी होती है तभी नायुल उसके पास आती है और वो कहती है कि तुम्हारे हाथ पे इतना प्यारा सा ब्रेसलेट, क्या मैं इसे ले सकती हूँ? तभी यहाँ पर येजिन कहती है कि हाँ तुम इसे ले सकती हो, इंस्टीड तुम्हारे हाथ पे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो तुम इसे रख सकती हो। तो वो कहती है कि क्या तुम मुझे गिफ्ट करी हो? तो वो कहती है कि हाँ ये तुम रख सकती हो। न्योल इसे लेकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है। तभी ये अपने मन में कहती है चलो इसको लेकर ये मुझे कुछ दिनों तक बुली तो नहीं करेगी, इससे मुझे कुछ दिनों तक छुटकारा तो मिल ही जाएगा। ये जिन टेरिस पर बैठी होती है तभी यहाँ पर उसकी एक ऑनलाइन फ्रेंड उसे वही ब्रेसलेट का फ़ोटो भेजती है कि ये उसका है। ईजन को पता चल जाता है कि उसकी फ्रेंड कोई और नहीं बल्कि न्योल है, जो कि उससे ऑनलाइन तो इतनी अच्छे से बात करती है, बट रियल ज़िंदगी में वो किसी मॉन्स्टर से कम नहीं है, जो कि उसे एक दिन भी ऐसा नहीं होता कि वो उसे बुली ना करे, वो उसे रोज़ बुली करती है। इसके बाद यहाँ पर उसका फ्रेंड आता है जिनसंग, जो कि उसका एक लौता फ्रेंड है। दरअसल उन दोनों की कंडीशन काफ़ी सेम है। जिनसंग से भी ज़्यादा कोई बात नहीं करता एंड लोग उसे थोड़ा बहुत परेशान करते हैं, इसकी वजह से उसे लोगों से बात करना पसंद नहीं है। एंड ऐसी हालत कुछ येजिन की है, उसे लोग पसंद नहीं करते और उसे काफ़ी ज़्यादा बुली करते हैं। इसलिए ये दोनों टेरेस पे आकर साथ खाना खाते हैं ताकि इन दोनों का टाइम पास भी हो जाए एंड इसने इन दोनों की कंपनी भी मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पर जी संग ये जिन से कहता है कि वो तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर है। तभी यहाँ पर ये जिन कहती है कि वो सुंदर है, तुम्हें मजाक करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये वो कहता है तुम्हें पता है तुम मुझे किसी ड्रामा की हीरोइन की याद दिलाती हो। तो ये कहती है कि सच में, एंड ये सब सुनकर वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है। तभी जिन कहता है कि हाँ बिल्कुल, तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं है, मैं तुम्हारा इकलौता फ्रेंड हूँ। इसके बाद यहाँ पर ये जिन काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है एंड वो रास्ते में जाते जाते अपना चेहरा ही देखती जाती है कि वो सच में सुंदर है, क्योंकि आज जिन ने उसकी तारीफ़ जो की है। इसके बाद आज वो बिना कुछ करे आराम से सो जाती है क्योंकि जिन ने उसकी तारीफ़ जो की थी। जब अपने घर पर जाती है तो जिन उसे आज लंच के लिए इनवाइट करता है और जब वो लंच के लिए तैयार होकर निकलती है तो उसकी मॉम उसे रोकती है कि आज प्लीज़ कहीं मत जाओ बिकॉज़ आज हम साथ डिनर करने वाले हैं। तभी वो अपनी मॉम की कान में कहती है एक अच्छी मॉम बनने का नाटक तो बिल्कुल मत कीजिए। दरअसल उसकी मॉम उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करती हैं, बट ये जन अपनी मॉम को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। वो अपनी मॉम से काफ़ी रूडली बात करती है, पर अपने डैड के सामने अपनी मॉम से बहुत प्यार जताती है। उसके डैड आते हैं तो यहाँ पर ईजन कहती है कि वो अभी जा रही है इसलिए क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा काम है, वो बाद में आ जाएगी, तो अगर लेट आएगी तो आप सब वेट मत कीजिए। इसके बाद ये दोनों फूड एंजॉय करते हैं। तभी यहाँ पर जिन उसे अपने साथ कहीं और भी जाने के लिए बोलता है, पर ये जिन कहती है कि नहीं, उसका आज रात में फैमिली डिनर है तो वो कहीं भी नहीं जाएगी। दरअसल ये जिन को फैमिली डिनर अटेंड करना था ही नहीं, उसे दरअसल फ़ोटो ही खींचने थे। पहले की सिचुएशन दिखाई जाती है तो इंस्टाग्राम पे कमेंट्स आने लगे थे कि ये जिन हमेशा घर के अंदर ही फ़ोटो खींचती है, मुझे तो लगता है शायद वो रियल है ही नहीं, वो फेक है। अगर वो रियल होती तो वो बाहर भी फ़ोटो खींच सकती है। ये जिन सोचती है कि क्या वो बाहर जाएगी फ़ोटो खींचने, नहीं ये नहीं हो सकता, लोग उसे देख लेंगे। पर फिर वो डिसाइड करती है कि उसे ये तो करना पड़ेगा, नहीं तो उसके फॉलोअर्स कम हो जाएंगे। इसके बाद डिसाइड करती है कि यहाँ पर उसे कोई जानता भी नहीं है और फिर वो वॉशरूम में जाकर काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम मेकअप कर लेती है, जिनको वहाँ से अलविदा बोल देती है। इसके बाद काफ़ी ज़्यादा मेकअप करने के बाद वो रेस्टोरेंट में आती है एंड फ़ोटो खींचना स्टार्ट करती है और घर पर जाकर भारी भरकम एडिटिंग के बाद उसे आखिरकार पोस्ट कर ही देती है। इसके बाद क्या था, लोगों के कमेंट्स आना स्टार्ट हो जाते हैं कि जिनी तो बिल्कुल रियल है एंड वो फेक हो ही नहीं सकती। दरअसल वो हमेशा से ही ब्यूटीफुल एंड डॉल है, तो वो कितनी ज़्यादा प्रिटी तो लग ही रही है, तो अगर वो बाहर भी खींचे तो उसमें भी प्रिटी लगेगी। इन ये सब पढ़कर जिनी को थोड़ी राहत मिलती है कि चलो अब किसी ने तो उस पर यकीन किया। ये जिन थका कर सो जाती है एंड वो सोचती है चलो जिनी का काम तो हो गया। तभी उसे एक इंसान का मैसेज आता है और वो कहता है कि मैंने आज जिनी को देखा, दरअसल वो रियल लाइफ में इतनी प्रिटी नहीं है जितनी कि वो फोटोज़ में दिखती है। तभी यहाँ पर रीजन कहती है कि ये क्या बोल रहा है। उस इंसान की आईडी कूल गाय से थी तो उसका रियल नाम तो अभी तक जिनी को नहीं पता था। इसके बाद वो आगे बात करता है तो यहाँ पर उसके पास ये जिन की रियल फ़ोटो भी होती है, जहाँ पर वो रेस्टोरेंट में तस्वीरें खींच रही थी। इसके बाद उसे लगता है कि ये इंसान कौन है, तभी वो कहता है कि वो सबको कि वो सबको बता देगा जिनी इतनी ज़्यादा खूबसूरत नहीं है जितनी कि वो दिखती है, ये सब एडिटिंग का कमाल है। ये जिनके दिन रात का चैन उड़ी जाता है। वो कहती है कि ये कौन हो सकता है। आफ्टर दैट उसे रात में बहुत ही बुरा नाइटमेयर आता है एंड वो बहुत ही भड़बड़ा कर सुबह उठती है। यहाँ पर उसकी मॉम चिल्ला कर बोलती हैं कि आई you all right, क्या तुम ठीक हो? तो ये कहती है कि हाँ वो ठीक है, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम एजेंट को देखें तो उसका आप किसी भी चीज़ में मन तो लगने वाला नहीं था। दरअसल वो उसी इंसान से बात करती रहती है। यहाँ पर वो इंसान उसकी हर हरकत एंड हर मोमेंट पर नज़र रखे हुए था। वो उसे एग्जैक्ट लोकेशन एंड उसका एग्जैक्ट काम बताता है जहाँ पर वो प्रेजेंट रहती है। इसके बाद ये जन काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। वो क्लासरूम में बैठे बैठे भी यही सोच रही थी कि आखिर वो इंसान कौन है। तभी न्योल उसके पास आती है एंड वो उसे परेशान करने लगती है, लेकिन यहाँ पर ये जिन उसे ज़रा भी उसमें ज़रा भी इंटरेस्ट नहीं दिखाती एंड वो बस उन मैसेजेस को पढ़ती रहती है। इसके बाद नीलो उसे बुली करती रहती है, पर ये जिन उस पर ज़रा भी ध्यान नहीं देती। इसके बाद इन सभी का पीटी राउंड आता है। यहाँ पे ये सभी पीटी कर रहे होते हैं, बट ये जिनको अभी भी मैसेज आ ही रहे थे। तो ये कहता है कि तुम्हें स्वेटिंग क्यों हो रही है, क्यों क्या तुम्हें डर लग रहा है? चिंता मत करो, मैं तुम्हारे आसपास ही हूँ। एंड ये सारे मैसेज पढ़कर यहाँ पर न्यूल भी उसे पीछे से काफ़ी कुछ बोल रही थी, वो वहीं पे बेहोश हो जाती है। इसके बाद यहाँ पर जिन आता है एंड वो उसे उठाकर मेडिकल रूम ले जाता है। ये जिन उठकर सबसे पहले अपना मोबाइल चेक करती है और यहाँ पर कूल गाय के अकाउंट पर उसे एक बिल्ली की फ़ोटो दिखती है। यहाँ पर जिन उसके पास बैठा होता है और कहता है कि क्या तुम ठीक हो, क्योंकि तुम काफ़ी ज़्यादा अजीब बिहेव कर रही हो। तभी यहाँ पर रीजन कहती है कि वो बिल्कुल ठीक है, तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। पर जिन उसके लिए काफ़ी परेशान था। वो कहता है कि तुम्हारे मोबाइल में ऐसा क्या है कि तुम उसे कभी छोड़ती नहीं हो। तभी एजेंट कहती है कि ये तुम्हारा बिजनेस नहीं है, तो तुम इसमें ना ही इंटरफेयर करो तो ठीक है। तो ये उसे याद आता है कि ये जिन उसका एक लौता अच्छा दोस्त है, तभी वो उसे सॉरी भी बोलती है और कहती है कि I am sorry, मैंने तुमसे इतना रूडली बात किया। तभी जिन कहता है कि इट्स ओके, मैं समझ सकता हूँ। यहीं पर हम न्यूल की बात करें तो उसे टीचर से डांट पड़ रही होती है और टीचर उसे कह रहे थे कि क्या मैं तुम्हारी मॉम को कॉल लगाऊँ। ये सब सुनकर न्यूल काफ़ी ज़्यादा डर एंड सहम जाती है और वो कहती है कि प्लीज़ उसे एक और चांस दे दीजिए, वो आगे से ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेगी। तभी टीचर उसे कहते हैं कि ठीक है, ये लास्ट चांस है, तुम जाकर अभी के अभी ये इनसे सॉरी बोलो। अगर मुझे बाद में ऐसा कुछ सुनने को मिला तो मैं सच में तुम्हारी मॉम को कॉल कर दूंगा एंड तुम्हारी मॉम को यहाँ पर आना पड़ेगा। इसके बाद न्यूल डिसाइड करती है कि उसे उससे सॉरी बोल देना चाहिए। ये जिन और जिन फिर से टेरेस पर मिलते हैं। यहाँ पर वो अपना लंच शेयर करते हैं। दरअसल आज ये जिन कुछ खाने में लाई नहीं थी, तो यहाँ पर जिन उसे अपना खाना ऑफर करता है। वो उसकी लाई हुई ब्रेड खुद खा लेता है और कहता है कि तुम अभी फिर से बेहोश हो जाओगी, इसलिए तुम्हें मेरा खाना खाना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा हैवी है, मैं अच्छे से फिट रहने में एक तुम्हारी हेल्प करेगा। इसके बाद ये जिन तो वैसे ही ब्लश कर ही रही होती है बिकॉज जिन उसके लिए इतना ज़्यादा अच्छा तो है।
इसके बाद वो ये बात ये भी सोचती है कि अगर सबको पता चल गया कि जिनी वही है तो यहाँ पर जिन भी उससे रूड हो जाएगा, वो भी उससे बात नहीं करेगा और उसकी क्लास की जो बुली लड़कियाँ हैं जो कि उसे बुली करती हैं वो तो उसकी जान ही ले जाएंगी। मतलब सिचुएशन कितनी ज़्यादा बुरी होगी जब सबको पता चल जाएगा कि जिनी कोई और नहीं बल्कि मैं हूँ। यहाँ पे जिन उसके सर पर हाथ रखता है और कहता है कि तुम ठीक तो हो ना। तभी जिनी वहाँ से चली जाती है और कहती है कि उसका हो गया, तुम बाद में आ जाना। ये जिन और जिन एक साथ घर जाते हैं, तभी जिन का घर अपोजिट साइड में रहता है। फिर वो जिनी को ड्रॉप करने के लिए उसके साथ साथ आता है। इसके बाद ये दोनों गार्डन में बैठते हैं। यहाँ पर जिन उसे मून दिखाता है, आज फुल मून डे रहता है। यहाँ पर ये जिन कहती है कि ये अभी कितना ज़्यादा प्रिटी लग रहा है, पर जब ये हाफ हो जाएगा तो ये अच्छा नहीं लगेगा। तभी यहाँ पर जिन उसे बताता है कि वो फिर भी प्रिटी लगेगा ही, बिकॉज उसकी बाकी की साइड उसकी शेडो में तो जिंदा रहेगी। एक दिन वो फिर से फुल मून हो जाएगा, भले ही वो बाद में हाफ हो जाए। तभी यहाँ पर ये जिन को कुछ भी समझ में नहीं आता। वो कहती है कि मेरी ज़िंदगी तो डार्केस्ट ही है एंड वो इन सब चीज़ों को नहीं समझ सकती। इतने ज़्यादा प्रेशर की वजह से अभी तक ये जिन ने कोई पोस्ट नहीं डाली थी एंड जिनी के फैंस उसकी नई पोस्ट के लिए परेशान हो रहे थे। तभी वो कहते हैं कि जिनी को जल्दी से पोस्ट करनी चाहिए। यहाँ पर वो सारे कमेंट्स पढ़ी रही होती है, तभी नियोल उसे परेशान करने लगती है और वो कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। इसके बाद उनमें से एक लड़की ये जिन का फ़ोन छीन लेती है। इसके बाद ये जिन इतनी ज़्यादा डेस्परेट हो जाती है कि वो यहाँ पर उसे काट लेती है। इसके बाद वो लड़की चिल्लाने लगती है और जिनी नीचे गिर जाती है, फिर भी अपना मोबाइल नहीं छोड़ती। इसके बाद वो लड़की उसे किक मारने लगती है। इसके बाद नियोल उस लड़की को रोकती है और कहती है तुम्हें ज़्यादा मैड होने की ज़रूरत नहीं है, दरअसल उसे किक मत करो, अगर किसी ने देख लिया तो तुम्हारी आफत आ जाएगी। अभी ये जिन इतनी ज़्यादा परेशान थी कि उसकी परेशानी की कोई हद थी ही नहीं। इसके बाद वहाँ पर वो कूल गया उसे बताता है कि आज वो उसे लॉन्च में मिलेगा, स्कूल कैफेटेरिया में उसका वेट करे। इसके बाद ये जिन उसका काफ़ी टाइम तक वेट करती है। इसके बाद जिन उसे बुलाने के लिए आता है, वो कहता है कि तुम्हें चलना चाहिए। तभी जिन उसे झूठ बोल देती है कि आज उसकी मॉम उसे पिकअप करने के लिए आ रही है तो तुम्हें जाना चाहिए। लेकिन जिन वहाँ से जाता नहीं है, उसका वेट करता है। उसी कूल गाय को मैसेज करती है और जब वो मैसेज करती है पर जिन भी अपना मोबाइल उठाकर चेक करता है। तभी ये जिन को लगता है कहीं जिन ही तो वो कूल गाय नहीं जो कि उसे परेशान कर रहा है। तो ये वो सारी चीज़ों को जोड़ तोड़ कर सोचने लगती है कि कहीं ऐसा ही तो नहीं कि यही वो कूल गाय है। इसके बाद वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी वहाँ पर स्कूल सिक्योरिटी आते हैं एंड वो एजेंसी यहाँ से जाने के लिए बोलते हैं। तभी एजेंट बाहर निकलती है तो वो किसी की फुट स्टेप की आवाज़ सुनती है, वो काफ़ी ज़्यादा डरने लगती है। इतने में एजेंट उसके पीछे से आकर उसके ऊपर हाथ रखता है और कहता है कि तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला कि तुम्हारी मॉम तुम्हें लेने के लिए आ रही है, अब चलो मेरे साथ। इसके बाद ये जिन काफ़ी डरते हुए उसके साथ जाने लगती है। यहीं पर रास्ते में जब जिन को एक कैट की आवाज़ सुनाई देती है तो उसे खाना रखने लगता है। तभी जिन को याद आता है कि उस कूल गाय के अकाउंट पर भी एक कैट की पिक है, कहीं जिन सच में तो कूल गाय नहीं, बट उसे अभी तक पूरा पूरा यकीन नहीं था, बट उसे बहुत ही बड़ा शक होने लगा था कि कहीं जिन ही तो कूल गाय नहीं।
इसके बाद वो घर पर जाकर काफ़ी ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है और कहती है कि प्लीज़ कोई तो मुझे बताओ कि जिन वो कूल गाय नहीं है। क्या जिनी की आईडी से जिन की सारी पोस्ट को लाइक कर देती है। दिन जब जिन एजेंट से मिलने के लिए आता है तो कहता है कि तुम जिनी को जानती हो, वो कितनी ज़्यादा औसम है, उसके फॉलोअर्स देखिए एक सेलिब्रिटी से भी ज़्यादा है और उसने कल मेरी सारी पोस्ट लाइक की, पता नहीं क्यों, तुम उसे जानती हो। तभी ये जिन काफ़ी ज़्यादा डर जाती है और सोचती है कहीं यही तो कूल गाय नहीं, तभी ये मुझसे जिनी के बारे में बात कर रहा है। तभी वो कहती है कि नहीं, वो उसके बारे में कुछ भी नहीं जानती है एंड वो ऐसी फालतू लोगों के बारे में जानना भी नहीं चाहती। काफ़ी दिनों बाद जिनी अपनी पोस्ट शेयर करती है। इसके बाद कूल गाय उसे मैसेज करता है कि उसने काफ़ी दिनों पहले एक पिंक कलर की लिपस्टिक ट्राई की थी, तो उसे कल स्कूल में वही लगा कर जाना है। अगर उसने ऐसा नहीं किया तो फिर वो सोच भी नहीं सकती कि आगे वो क्या करेगा। इसके बाद जिनी डिसाइड करती है कि शायद उसे इस इंसान की बात माननी चाहिए। इसके बाद वो अपनी लिपस्टिक ट्राई कर कर जाती है। यहाँ पर उसे पता था कि न्यूल एंड उसकी जो ग्रुप की लड़कियाँ हैं उसके साथ कुछ ना कुछ तो करेंगी। जब न्यूल एजेंट को देखती है तो उसका मजाक उड़ाने लगती है और वो कहती है कि तुम अभी भी पिगी लग रही हो, भले ही तुम कुछ भी लगा कर आ जाओ। साथ साथ सारी क्लास उसका मजाक उड़ाने लगती है, पर वो लड़कियाँ उसे इतना ज़्यादा बुली करती हैं कि वो उसके साथ फ़ोटो खींचने लगती हैं और साथ साथ में उसे दूर से जिन भी देख लेता है और ये सब देखकर जिनी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है। लेकिन इतने में ही टीचर की एंट्री होती है, दोनों लड़कियाँ जिनी को छोड़ देती हैं। वॉशरूम में जाकर जिनी को काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है क्योंकि जो उन लड़कियों ने अभी उसके साथ किया था वो उसके लिए काफ़ी एम्बेरसिंग था एंड जिन ने भी उसे ऐसा देख लिया। इसके बाद काफ़ी ज़्यादा रोती है एंड अपनी लिपस्टिक निकालने लगती है एंड यहाँ पर कूल गाय उसे मैसेज करता है कि वो काफ़ी ज़्यादा प्रिटी लग रही थी आज। इसके बाद जिनी रूफटॉप पर जाती है एंड वो सुसाइड करने का सोचती है, पर वो जैसे ही नीचे देखती है तो काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। इसके बाद वो नीचे बैठ जाती है, वो कूदती नहीं है। आफ्टर दैट वो खुद ही को मारना स्टार्ट करती है क्योंकि उसकी मेंटली सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। वो उसे खुद भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर वो क्या कर रही है। वो अपने आप को ही हर्ट करना स्टार्ट कर देती है। इसके बाद अपने बस स्टॉप पे जाती है क्योंकि उसका स्कूल ख़त्म हो गया था। तभी वो कूल गाय उसे मैसेज करता है ना, उसे उसकी फ़ोटो सेंड करता है। इसके बाद वो कूल गाय के दिए हुए क्लू पर जाना स्टार्ट करती है और वो कूल गाय उसे पर फ़ोटो सेंड करता जाता है कि उसे कहाँ पर आना है। उसे फॉलो करते करते ये जन एक घर के बाहर पहुंच जाती है। तो वो देखती है कि उसे एक वीडियो सेंड की हुई है जो कि उसी की है। इसके बाद यहाँ पर एक इंसान आकर उसे हेलो बोलता है और उसे देखते ही एंड उसकी आवाज़ सुनते ही ये जिन वहीं पर गिर जाती है और उसे कुछ भी पता नहीं रहता कि आखिर क्या हो रहा है। यहाँ पर लड़का उसे हेलो बोलता है। तो उसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पर ख़त्म होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब के लिए bye bye, take care guys.